हेलो फ्रेंड्स, वेल्कम टू दू दरैस पूल्ट्री फार्मिंग दोस्तो आज मेरा बड़ा बड़ 28 दिन का हो गया है और दोस्तो हमने 25 दिन से वीडियो नहीं डाला था तो मैं इस वीडियो में पूरा कवर करने वाला हूँ पचीसवां, 26, 27 और 28 दिन के मैनेश्मेंट में हमने क्या क्या किया है कौन सा मेडिसीन चलाया है और मेरा बड़ कैसा है इस वीडियो में हम पूरी सानकारी देने हैं तो दोस्तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं 25 दिन की तो पचीसवे दिन के सुबा में हमने देखा कि मेरा बड़ ठीक ठाक था और हमने पचीसवे दिन के सुबा में किड्नी फ्रेसर नेफ्रो टेक दिया और दोपहर वाले पानी में हमने साधा पानी दिया और रात वाले पाने में हमने लिवर टारनिक टॉक्सल दिया और दोस्तों 25 दिन के मेनेज्श्मेंट में हमने एक चेंज किया अब हम बात करते हैं 26 दिन के बारे में तो 27 दिन के सुबह में हमने देखा, दोस्तो मेरा बढ़ फिर से चिक-चिक कर रहा था ह। तो हमने सुबह वाले पाने में Kidney Freser और Cove Siraf, Kidney Freser में हमने Nephrotech दिया था, और Cove Siraf में हमने Palmo-Bush to दिया था। दोपर वाले पाने में हमने साधा पाने दिया और साम वाले पाने में हम लीवर टानिक और एंटिवाइटिक दिया लीवर टानिक में हमने टॉक्सल दिया था और एंटिवाइटिक में हमने ट्राक्स दिया था जिसमें टाइलोसीन टाट्रेट है दोस्तों अगर डोज की बात करते हैं तो हमने लीवर टानिक टॉक्साल को 15 ml पर 100 बर्ड के हिसाब से और एंटिवाइटिक ट्राक्स को हमने 60 ग्राम पर 1000 बर्ड के हिसाब से दिया था तो दोस्तों अब हम बात कर लेते हैं आज 28 दिन के बारे में तो 28 दिन के सुबह में भी हमने वही किड्नी फ्रेसर और कफ सिरफ दिया किड्नी फ्रेसर में हमने नेफ्रो टेक दिया था और कफ सिरफ में हमने पल्मो बुष्ट दिया दोस्तों गर डोज की बात करते हैं तो किड्नी फ्रेसर को हमने 15 ml पर 100 बर्ड के हिसाब से और कफ सिरफ को भी हमने 15 ml पर 100 बर्ड के हिसाब से दिया था और आ लिवर टाइनिक में हम टाकसाल देंगे दोस्तों अब हम बात कर लेते हैं मोटालिटी की तो हमने 22 दिन में बताया था मेरा 25 बड़ मरा है और 22 दिन के बाद से अब तक 5 बड़ मर चुका तो पूरा अब तक 30 बड़ मर चुका दोस्तों और अभी चिक्स में CRD की कमी नजर नहीं आ रही है अभी भी चिक्स चिक चिक कर रहे हैं तो मिलते हैं कल हम 29 दिन की वीडियो में दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छी लगे तो प्लीज लाइक कर दें और दोस्तों चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें So thank you friends Thank you for watching and take care